हलो दोस्तो आज हम बात करेंगे HIV टेस्ट विंडो पिरेड क्या होता है और एक्स्पोजर के बाद कौन सी HIV की टेस्ट कितने दिन बात करानी होती है इस वीडियो में आप जानेंगे विंडो पिरेड का मतलब कौन सा रिपोर्ट ना कराए कौन से समय पर आपको कोई रिपोर्ट नहीं कराना है PCR क्वालिटेटिव रिपोर्ट कब कराना चाहिए P24 antigen plus antibody combo reports आपको कब कराना चाहिए और Rapid Antibody Report कब कराना चाहिए सबसे पहले समत है HIV में बिंडो पिरेड का मतलब क्या होता है मान लीजिए कि किसी इंसान के अंदर एक तारीक को HIV का वाइरस किसी रूट से एंटर हुआ है तो आप मान लोग के दो तारीक, पात तारीक, दस तारीक को रिपोर्ट कराएंगे तो उस report के अंदर HIV का report वाइरस सरी के अंदर वाइरस होने के बावजूद भी report के अंदर HIV का report positive नहीं आएगा तो कहने का मतलब एह है कि जब HIV का वाइरस किसी इनसान के अंदर जाता है तो उस इंसान में laboratory report positive आने के लिए कुछ समय का वक्त चाहिए उसके बीच में कुछ अंतराल चाहिए तो जो ये अंतराल है HIV का वाइरस सरीर के अंदर दाखिल होना और laboratory के अंदर HIV साबित करना उसके बीच में जो अंतर है उसको window period कहिते है याद रखे HIV का तीन किसम की categories है और तीनों category का window period अलग-अलग होता है हर किसम की HIV का test का window period एक जैसा नहीं होता अब कौन सा report ना कराए इसको भी समझ लिजे तो आपका बिना बज़ा पैसा waste नहीं होगा exposure के बाद आपको HIV हुआ है के नहीं हुआ वो जानने के लिए आप CD4 का report मत कराए वो सिर्फ और सिर्फ HIV positive लोगों के काम की चीज़ है और दूसरा आप कभी भी PCR test कराते हो तो laboratory में जाने के समय उसको clear cut बता दीजिए के आपको HIV का quantitative report नहीं चाहिए HIV का quantitative report से तो बहतर है के आप HIV का qualitative reports कराए तो उससे आपको और accuracy से आपका result पता चलेगा इसलिए याद रखे आपको PCR का quantitative reports नहीं कराना है viral load का report नहीं कराना है कोई एकी report समय के अनुरूप अपकराओगे तो आपको HIV का infections नहीं लगा है वो आपका confirm हो जाएगा जीन लोगों का HIV का report ए प्रात्मिक report positive आता है तो ही उसका दुबारा report कराने की और confirm करने की जरुवत है सही समय पे कराया गया report negative आता है तो उस negative reports को confirm करने के लिए दुबारा report कराने की कोई अवश्यक्ता नहीं है आपको मानलो कि multiple sexual exposures हुआ है या तो कोई और exposures हुआ है तो आखरी जोकमी गटना से आपको पहले 0 से 17 दिन के अंदर कोई भी test कराना नहीं है आखरी जोकमी गटना से 17 दिन के बाद आप सबसे जल्दी report करा सकते हो तो यह वाला report है वो है PCR test उसको आम तोर पर HIV-1 proviral DNA qualitative test या HIV-1 DNA detector के नाम से जाना जाता है कभी किसी और laboratory इसमें किसी और नाम से भी जाना जाये ऐसा हो सकता है लेकिन आपको एक बार निसके sure करना है कि आपका report qualitative report के test की category में आना चाहिए आपको quantitative reports नहीं कराना है तो याद रखिए laboratory पे जाने के समय आप उसको clear cut बता दीजे कि आपको सिर्फ और सिर्फ qualitative reports कराना है यदि आपके वहाँ पे होता है तो ही हमारा खून लेजे और तो ही हमारा test करिए यदि आपके वहाँ पे qualitative reports नहीं हो रहा है तो आप हमारा खून ना लिजे और हमारा test ना करे और आप हमें मना कर दीजे ठीक है इसकी cost कितनी आती है laboratory से laboratory में इसकी खर्चा इसका जो कीमत ते हो अलग अलग रहता है उसका range 1500 रुपे से लेके 4000 रुपे के बीच में हो सकता है और ज्यादा तर laboratory में इसका खर्चा 2500 से लेके 4000 के बीच में है आखरी जोकमी कटना से 45 दिन के बाद कभी भी आप antibody plus P24 antigenes report कराना है अब यहाँ पर समझ लेते हैं कि जो हमने पहला जो 17 दिन के बाद reports कराया उनमें जो DNA PCR ने PCR है तो मतलब मिसके वाइरस को genetics को detect करता है और 45 दिन के बाद antigen और antibody दोनु को detect करता है antigen का मतलब है कि HIV का वाइरस का P24 वाला envelope का part प्लस जब यह वाइरस अपने सरीर के अंदर जाता है तो कुछ समय के बाद अपने सरीर में उसके सामने लड़ने के लिए सैनिक बनना चालो हो जाता है जो special सैनिक है उसको antibody कहते है तो 45 दिन के बाद जो reports करायेंगे उस आप कर सकते हो कभी भी वो है antibody plus P24 antigen उसको दूसरा नाम है HIV duo या तो उसको HIV combo के नाम से भी जाना जाता है और वो है Aliza की fourth generation test एक काफी अच्छी test है यदि आपको पैसे का दिक्कत है तो आपको चिंता करने के जरूरत नहीं सिफ़ा 45 दिन तक रुक जाए और 45 दिन के बाद आप ए रिपोर्ट आप 500 से 1000 रुपे के बीच में आप लेबोर्टरिस में करा सकते हो क्योंकि PCR test मिसके काफी जगा पे उपलब्द नहीं होगी लेकिन ए ए फोर्जनेसन टेस्ट उपलब्द की संभावना काफी जादा है और काफी सस्ता भी है और 17 दिन और 45 दिन में थोड़ा अंतर है लेकिन बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है तो मेरी राय है कि आप आखरी जोखमी गटना से 45 दिन के बाद कभी भी ए वाला रिपोर्ट सब करा सकते हो और मान लो कि आपके वहाँ पे ए रिपोर्ट उपलब्द नहीं है तो फिर आप आखरी जोखमी गटना से 90 दिन के बाद कभी भी गवर्मेंट के ICTC से अंटर जो होते हैं वहाँ पे आप रिपोर्ट करा सकते हो वह कौनसे किसम कौनसी स्टेज का रिपोर्ट से अलाईजा का कौनसा जनरेशन से है वह है अलाईजा थर्ड जनरेशन या तो आप HIV ट्राड़ट नाम का रिपोर्ट करा सकते हो या तो उसको HIV एंटीबोडी रिपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है उसके कुछ और नाम है combat है, retroquick, HIV rapid testing है तो कभी की और टेक्निक से भी उसका और नाम भी हो सकता है यदि उसका खर्चा गवर्मेंट में जाओगे तो आपको बिना पैसा कोई भी पैसा नहीं लगेगा और आपका रिपोर्ट फ्रीमे हो जाएगा और मालों कि आप प्राइवेट में रिपोर्ट कराना चाहते हो तो उसका खर्चा आपको आम तोर पर 300 रुपे से लेके 500 रुपे तक आएगा तो यहाँ पर जो आप 90 दिन के बाद जो रिपोर्ट कर देखते हैं उसमें क्या देखते हैं एंटीबॉडी देखते हैं एंटीबॉडी क्या है अपने सरी में बने हुए सेनिक जो एचएवे के सामने के लड़ने के लिए तयार होते हैं उसको देखते हैं 90 दिन वाला टेस्ट वह है एंटीबॉडी जो 45 दिन पर देखते थे वो HIV का P24 पार्ट भी देखते है प्लस एंटीबोडी दोनों देखते है और जो 17 दिन वाला जो रिपोर्ट था वो देखता है कि HIV का जो उसका जिनेटिक्स पार्ट था DNA PCR वो उसको उससे देखते है और याद रखे सर्फ एकी टेस्स से सही समय पे आपने किया है तो आपको HIV का status negative आता है तो उसके बाद आपको कोई रिपोर्ट कराने के आवश्यक्ता नहीं है यदि कभी किसी का रिपोर्ट पॉजिटिव आता है तो पॉजिटिव रिपोर्ट को कनफर्म करने के लिए दूसरे रिपोर्ट की जरुवत होती है लेकिन सही समय पे की गई एक रिपोर्ट और वैदि वो नेगेटिव आते हैं तो negative reports को confirm करने के लिए आपको वापस report कराने के आवश्यक्ता नहीं है और यहाँ पर मैं खास सुचना देना चाहूंगा कि लोग report के नीचे हुए चीजे पढ़ते हैं याद रखे वो चीजे आम लोगों के लिए नहीं है वो चीजे doctors के लिए है तो आप रुपिया उसको ना पड़े वरना आपके दिमाग में और ज्यादा conclusions पैदा हो सकता है तो मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इस वीडियो का आपको पसंद आया है तो यहाँ पर screen में दिखाए गए right sides पर जो subscribe बटन है उस पर click करके आप subscribe कर सकते हो और याद रखे यहाँ पर दी गई चीजे सिर्फ एक आम जानकारी के लिए है कि अपनी जिवन में लागू करने से पहले HIV AIDS specialist डॉक्टर से एक बार व्यक्तिगत रूप से राय लेना आवश्यक है मेरा प्रिचे में आपको दे देता हूं मेरा नाम डॉक्टर केतन रानपरिया है मैं HIV AIDS specialist हूं मेरा क्लिनिक सुरत में है यदि आप सुरत से नस्दीक हो तो सुरत पर क्लिनिक पे दिखाने के मिलने के लिए आ सकते हो या यदि आप सुरत से दूर हो तो आप मिसके मुझे यहां पर स्क्रीन पर दिखाएगे वाटसप नंबर पर आपको कॉंटक करना रहेगा कौन सा चाहिए वो कॉमेंट सेक्षिन में लिख सकते हो थैंक यू हम अगले हर गुरुवार और हर रईवार शाम को पांच बजे मिलते रहेगा